जय हिंद दोस्तों, आशा करता हूं सभी मस्त होंगे। आज हम current affair का एक महत्वपूर्ण टॉपिक पढ़ने के लिए जा रहे हैं, जिस जिस टॉपिक का नाम है aagami Khel pratiyogitayen 2024। अर्थात ऐसे प्रतियोगिताएं जिनका आयोजन 2023, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 में किया जाएगा। अतः यह सेशन आपके लिए current affair के साथ साथ एक ऐतिहासिक टॉपिक भी होने के लिए जा रहा है। अतः इसलिए इस सेशन से आपको 4 से 5 क्वेश्चन परीक्षा में आने की पूरी संभावना में होगी इसमें, और आपको 4 से 5 नंबर निश्चित मिल जाएंगे मित्र। इसलिए यह सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसका बेहतरीन तरीके से नोट्स बना लीजिए, बस आपसे यही कहूंगा मैं। और बगैर देरी किए हम लोग चलते हैं अपने सेशन की ओर। लेकिन आपसे गुजारिश मेरी मित्र यह है कि आप सेशन पर नहीं हैं, सेशन पर नहीं हैं तो प्लीज सेशन को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करके घंटी को क्लिक करके ऑल पर सेलेक्ट कर लेना, ताकि मैं जो भी वीडियो बनाऊं, जो भी सेशन बनाऊं, उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। एक बात सूचित करना चाहता हूं कि इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से मैं जीएस के सारे विषय, इसमें आप हिस्ट्री देख सकते हैं, history, geography, polity, economics, general science जैसे विषयों को बिल्कुल निःशुल्क फ्री पढ़ाता हूं। current affair आपको उपहार में देता हूं, गिफ्ट में देता हूं। आप सेशन को सब्सक्राइब कर लेंगे तो ये सारे सेशन आप तक निःशुल्क पहुंचते रहेंगे, ये बात का दावा है मेरा। सेशन अच्छा लगे लाइक करिए, कम से कम 5 दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए यार। और मैं जिस क्वेश्चन का आंसर पूछूं उसे कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, आप उसे पूछ सकते, उसका आंसर बता सकते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर बताइएगा, जो 38वें राष्ट्रीय खेल 2024 में किए जाएंगे किस राज्य में आयोजित किए जाएंगे? क्वेश्चन सीधा सा दिया हुआ है कि जो 38वें राष्ट्रीय खेल, आप लोग इस सीरीज को भी याद रखिएगा, कभी कभी ये सीरीज पूछी जा, पूछी जा सकती है कि 38वें राष्ट्रीय खेल 2024 किस राज्य में आयोजित किए जाएंगे? क्या उत्तराखंड में किए जाएंगे, गुजरात में किए जाएंगे, राजस्थान में किए जाएंगे, हरियाणा में किए जाएंगे? तो मित्र बताइए, अगर आप जानते हैं इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं किस राज्य में किए जाएंगे। ऑप्शन मैंने आपको दे दिए, मान के चलिए ये प्रश्न आपकी विगत परीक्षा में आ गया, आज के बाद आप इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर करने के लिए जा रहे हैं। इस क्वेश्चन का राइट ये सही है बच्चा, उत्तराखंड में किए जाएंगे। किस राज्य में? उत्तराखंड में किए जाएंगे। एक बार एक पॉइंट यहां बताऊंगा आपको, जो 38वें नंबर के बच्चा कौन से 38वें नंबर के हैं, वर्ष 2024 में किए जाएंगे, ये आपके उत्तराखंड में किए जाएंगे। कहां पर? उत्तराखंड में किए जाएंगे। ये पॉइंट आपको क्लियर हुआ। अब थोड़ा सा इसके बारे में जानकारी आपको बता देता हूं, क्योंकि हो सकता है कुछ पूछ लिया जाए। मैंने आपको 38 में बताए थे, ये कौन से 38 में बताए थे बच्चों। अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे पहले कि पिछले साल कहां पर हुए हैं, मतलब 37 में कहां पर हुए हैं, तो बच्चों 37 में हुए हैं वो गोवा में आयोजित किए गए थे 2023 में। उससे पहले 36 में कहां पर हुए थे, तो बगैर देरी किए बताइए कि गुजरात में किए गए थे 2022 में, गुजरात में किए गए 2022 में। तो देखिए 36 में गुजरात में किए गए थे 2022 में, 37 में गोवा में किए 2023 में, और 38 में बच्चा किसमें हुए हैं, तो 38 में आपके उत्तराखंड में हो रहे हैं। कहां पर? उत्तराखंड में हो रहे हैं।
आशा करता हूं ये बात समझ में आ चुकी होगी। अब आपके मन में, जेहन में, बुद्धि में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर ये बताइए इनकी शुरुआत कब से हुई थी? ये जो खेल 38 नंबर, 36 नंबर, 35 नंबर के हुए, इनकी शुरुआत कब हुई थी? तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं, जो राष्ट्रीय खेल हैं इनकी शुरुआत 1924 में सबसे पहले पाकिस्तान के लाहौर में की गई थी। कहां पर? पाकिस्तान के लाहौर में की गई थी बच्चों, इस बात को याद रखिएगा। आगे देखिए, अगला क्वेश्चन दिया हुआ है 20वें एशियाई गेम्स, कौन से 20वें एशियाई गेम्स 2026 में आयोजित किए जाएंगे, वो कहां पर आयोजित किए जाएंगे? जो 20वें एशियाई गेम्स 2026 में आयोजित किए जाएंगे वो कहां पर किए जाएंगे? तो आप लोग याद रखिए, याद रखिए कि किस देश में किए जाएंगे, क्या इंडोनेशिया में किए जाएंगे, जापान में किए जाएंगे, फिलीपींस में किए जाएंगे या भारत में किए जाएंगे? तो मित्र आपकी जानकारी के लिए बता दूं, इस क्वेश्चन का राइट आंसर बी सही है बच्चा। कौन सा? बी सही है, जापान में किए जाएंगे। किस देश में? जापान में किए जाएंगे। आप लोग शत प्रतिशत याद रखिए, किसमें किए जाएंगे? जापान। अच्छा, जापान क्या एक शहर है नगोया, कौन सा बच्चा? नगोया में किए जाएंगे। कुछ अगर जानकारी के लिए कुछ अलग से पॉइंट अगर आप चाहो तो बता सकता हूं। जैसे अगर पूछा जाए कि जापान है, जापान की राजधानी कौन सी बच्चा बताइए, जापान की राजधानी कौन सी है, जापान की कैपिटल क्या है? तो जापान की कैपिटल सबसे पहले जापान की राजधानी बच्चा वो टोक्यो है। कौन सी है? टोक्यो। यहां की मुद्रा क्या है? यहां की मुद्रा क्या है? यहां की मुद्रा ये, येन है बच्चा। क्या है? येन है। अच्छा, जापान है बच्चा वो चार द्वीपों पर बसा हुआ है। किस पर? चार द्वीपों पर बसा हुआ है। कितने द्वीपों पर? चार द्वीपों पर बसा हुआ है। जैसे इस तरीके से द्वीप हैं, जैसे अपने अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, ऐसे ही चार द्वीप है इस तरीके से उत्तर से दक्षिण क्रम बच्चा। और ये किस महासागर में? तो बगैर देरी किए हुए बता दीजिए, जापान है वो प्रशांत महासागर में। किसमें? प्रशांत महासागर में है। किस मित्र? प्रशांत महासागर में स्थित है ये। जापान की राजधानी टोक्यो है, मुद्रा येन है, और यहाँ की जो पार्लियामेंट है उसे डाइट कहते हैं। क्या कहते हैं? डाइट कहते हैं यहाँ की प्रधान, यहाँ की संसद को बच्चा, इस बात को ध्यान रखिए। मेरा क्वेश्चन आपसे यह था कि प्रशांत महासागर में चार द्वीपों में बसा हुआ है, इनका कभी-कभी क्रम पूछ लिया जाता है, उत्तरी कौन सा है, दक्षिणी कौन सा है, बीच का कौन सा है, आपसे यह पूछा जा सकता है। तो आप लोग आज के बाद बता ले जाइए कि जैसे जो उत्तरी द्वीप है इसको होन्शु कहते हैं। कौन सा कहते हैं? होन्शु। फिर उसके बाद होक्काइडो, फिर क्यूशु, फिर शिकोकू। तो कभी-कभी इनका क्रम पूछ लिया जाता है कि आप ये बताइए कि इनका जो जापान के द्वीप हैं उनका उत्तर से दक्षिण या दक्षिण से उत्तर इसका क्रम क्या है, तो बताइए। होन्शु, होक्काइडो, क्यूशु और शिकोकू चारों ही बच्चों क्रम हैं। आपका ये क्वेश्चन किसी तरीके से आ जाए आप मिस मत करिएगा, ठीक है। इसकी जो कैपिटल है जा, जापान की, वो इसके होन्शु द्वीप पर स्थित है। किस पर? होन्शु द्वीप पर है कैपिटल। किस पर है? होन्शु द्वीप पर। इस बात को ध्यान रखेंगे बच्चा।
चलो आगे चलते हैं। आपकी जानकारी के लिए बताऊं कि ये कहां पर किए जाएंगे, जापान में किए जाएंगे, ये तो पता ही चल चुका है आपको। और जापान के नगोया शहर में आयोजित किए जाएंगे। कब किए जाएंगे? 18 सितंबर से लेकर 3 अक्टूबर 2026 में किए जाएंगे। आपकी जानकारी के लिए एक बात और बताना चाहता हूं मैं कि जो पहले एशियन गेम्स थे बच्चों, कौन से पहले एशियन गेम्स थे, वो सबसे पहले भारत में शुरू किए गए थे। किसमें? अपने इंडिया में शुरू किए गए थे। कब किए गए थे? 1951 में शुरू किए गए थे, जब हमारी क्या हुआ था, देश स्वतंत्र हुआ था और पहली लोकसभा का चुनाव हुआ था, उस समय इसका आयोजन किया गया था। वो भी कहां बच्चा? नई दिल्ली में। कहां पर? नई दिल्ली में। तो पहले लोकसभा का जो एशियन गेम्स थे, पहले एशियन गेम्स थे बच्चा, उनका आयोजन कब हुआ था? तो 1951 में हुआ था। कब हुआ है, कहां पर हुआ है? तो उन्नीस सौ नई दिल्ली में हुआ है। आगे देखिए, आगे क्वेश्चन दिया हुआ है, ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल, जो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल 2024 में होने के लिए जा रहे हैं, वो किस देश में आयोजित होने के लिए जा रहे हैं? क्या जर्मनी में हो रहे हैं, अमेरिका में, फ्रांस में या न्यूजीलैंड में? बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। बताइएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है, किस देश में आयोजित होने के लिए जा रहे हैं? जर्मनी में, अमेरिका में, फ्रांस में, न्यूजीलैंड में। तो बच्चों ये जो होने के लिए जा रहे हैं 2024 में, वो फ्रांस में आयोजित होने के लिए जा रहे हैं। किसमें? फ्रांस में आयोजित होने के लिए जा रहे हैं। आप लोग इसको ध्यान रखना, कहां पर? फ्रांस। और फ्रांस की राजधानी कौन सी है? पेरिस है बच्चों। कौन सी है? पेरिस है। कौन सी है? पेरिस इसकी कैपिटल है, जो सीन नदी के तट पर। किस पर? सीन नदी के तट पर है। इस बात को भी ध्यान रखेंगे आप। और यहीं पर आपका एल्फिल टावर है। कौन सा? एल्फिल टावर है यहीं पर, पेरिस में ही बच्चों। ठीक है, आप लोग याद रखेंगे। तो ग्रीष्मकालीन, कौन से बच्चों? ग्रीष्मकालीन जो ओलंपिक खेल हैं वह 2024 में कहां पर होने के लिए जा रहे हैं? तो बता सकते हैं पेरिस में बच्चा। कहां पर? पेरिस में होने के लिए जा रहे हैं। इस बात को आप शत प्रतिशत हंड्रेड परसेंट आप लोग याद रखेंगे। ये इस साल का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, इस साल का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस बात को बेहद ध्यान रखेंगे। आगे चलें, ये तो आपको क्लियर हुआ हो चुका है। और जो ओलंपिक खेल है बच्चा, ये प्रतिवर्ष 4 वर्ष के अंतराल पर किए जाते हैं। कितने वर्ष पर? 4 वर्ष के अंतराल पर किए जाते हैं। इस बात को भी ध्यान रखिएगा। अच्छा, एक जानकारी आपको बता दूं कि इसमें ये 5 रिंग्स दिखाई देती हैं। क्या देती हैं? 5 गोले दिखाई देते हैं इसमें। क्या दिखाई देते हैं? 5 गोले दिखाई देते हैं मित्र। ये आपको इस चित्र में दिखाई दे रहा हो, 5 गोले हैं, 5 रिंग्स। ये 5 महाद्वीप, जिन्हें हम लोग कॉन्टिनेंटल कहते हैं अंग्रेजी में, 5 महाद्वीपों का प्रदीप, प्रतीक है ये। किसका? महा, 5 महाद्वीपों का क्या है बच्चों? प्रतीक है। इसमें से आपको ये बताना है, जो रेड वाला है, कौन सा वाला? रेड वाला रिंग है, ये किस महाद्वीप का प्रतीक है, आपको ये बताना है। अभी तक क्वेश्चन नहीं बना, लेकिन बन गया, बन आगे फ्यूचर में बनने की पूरी संभावना है। इस बात को भी ध्यान रखिए आप लोग। आगे चलें तो देखिएगा, जो ओलंपिक हैं, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के बारे में जान लेते हैं।
इसका गठन अठारह सौ चौरानवे में किया गया था। कब किया गया था? अठारह सौ चौरानवे में। इसका जो हेडक्वार्टर है वो लुसाने, लुसाने मतलब स्विट्जरलैंड का एक शहर है बच्चा। किसका? स्विट्जरलैंड। स्विट्जरलैंड यूरोप का देश है बच्चों, यूरोप का देश है, इस बात को ध्यान रखेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट बात बच्चा यह है कि अगर पूछा जाए इन ओलंपिक खेलों की शुरुआत कब से हुई थी, तो इनकी शुरुआत सबसे पहले चौरानवे में गठन हुआ है, अठारह सौ चौरानवे में। इनकी शुरुआत अठारह सौ छियानवे में बच्चा, कहां पर? अठारह सौ छियानवे में यूनान की राजधानी उस समय एथेंस हुआ करती थी। कौन सी? एथेंस में आयोजित की गई थी। ओलंपिक खेल हैं, यूनान की राजधानी कहां पर? एथेंस में इसको आयोजन किया गया था। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2028, कौन से बच्चा? 2028, जो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल हैं 2028 में, 24 को तो मैंने बता दिया आपको, 24 के तो मैंने आपको बता दिए कि 24 के कहां पर होंगे, तो बताइएगा फ्रांस में होंगे। कहां पर? फ्रांस में। पूछा यह गया है कि 2028 वाले कहां पर होंगे, और फिर प्रति 4 वर्ष बाद होते हैं, 2028 वाले कहां पर होंगे, ये पूछा गया है। अगर 2032 वाले पूछा जाए तो भी बता देना आपको कि कहां पर होंगे, वो आपको बताने वाला हूं। 28 वाले हैं बच्चा, जापान में तो होंगे नहीं, इंडोनेशिया, अमेरिका या फिलीपींस। तो बच्चों ये अमेरिका में सेलिब्रेट किए जाएंगे, अमेरिका इनको होस्ट करेगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। कौन सा? अमेरिका इसको होस्ट करेगा। तीसरा ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। देखिए मैंने दो बता दिए, तीसरा आपको जस्ट बताने के लिए जा रहा हूं। जो पैंतीसवें, कभी कभी सीरीज भी आ जाती है, सीरीज को भी ध्यान रखिए। पैंतीसवें कौन से बच्चा? पैंतीसवें सीरीज को आप लोग याद रखिए। पैंतीसवें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2032 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? किस देश में किया जाएगा? भारत में किया जाएगा, जापान में किया जाएगा, ऑस्ट्रेलिया में किया जाएगा, दक्षिण अफ्रीका में किया जाएगा। तो बच्चों ध्यान रखिए 2032 में कहां पर होंगे, तो बताइए ऑस्ट्रेलिया में। तो देखिए प्रति 4 वर्ष बाद की जाते हैं, मैं आपको सबको याद करा दे रहा हूं। 2024 वाले पेरिस में, 2024 वाले पेरिस में आयोजित किए जाएंगे। उसके बाद 2028 वाले आपके ऑस्ट्रेलिया में, उसके बाद 32 वाले कहां पर होंगे तो बता सकते हैं कि सॉरी इससे पहले अमेरिका में, उसके बाद जो अट्ठा-, 32 वाले हैं वो आपके ऑस्ट्रेलिया में आयोजित होंगे। अच्छा 32 के बाद अगर 36 वाले पूछे जाएं तो बताइए भारत में होंगे। भारत में होना उनका प्रस्तावित है बच्चों, भारत में होना उनका प्रस्तावित है, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो ये सारे मैंने आपको बता दीजिए। अगला है ग्रीष्मकालीन पैरा ओलंपिक खेल 2024 का आयोजन कहां पर किया जाएगा? बच्चों ध्यान दीजिए मेरी बात, पैरा ओलंपिक उन दिव्यांग भाइयों के लिए किए जाते हैं, जो दिव्यांग भाई खिलाड़ी हैं, इसमें दिव्यांग भाई हैं वो इसमें प्रतिस्पर्धा करते हैं। जो हैंडीकैप्ड लोग होते हैं, खिलाड़ी होते हैं, वो क्या करते हैं, इसमें प्रतिस्पर्धा करते हैं। तो ये पैरा ओलंपिक खेल हैं वो दिव्यांग भाइयों का स्पोर्ट्स है बच्चों, इस बात को ध्यान रखिए। पूछा यह गया है कि 2024 का जो पैरा पैरा ओलंपिक गेम्स हैं वो कहां पर आयोजित किए जाएंगे, तो आप लोग याद रखिएगा जो आपके ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल होंगे वहीं पर ये आयोजित किए जाएंगे। तो बताइए कहां पर होंगे, तो ये फ्रांस में आयोजित किए जाएंगे। कहां पर, कहां पर बच्चा? फ्रांस में आयोजित किए जाएंगे, आप लोग याद रखिए बच्चा, कहां पर? फ्रांस में 24 वाले आयोजित किए जाएंगे, इस बात को ध्यान रखिए। और इसका कभी-कभी हेडक्वार्टर पूछा जाए तो बता देना जर्मनी में। पैरा ओलंपिक, जो पैरा ओलंपिक समिति है मित्र, इसका हेडक्वार्टर कौन सा है? जर्मनी के वान शहर में। आप लोग इस बात को भी ध्यान रखेंगे। आगे देखिए, ग्रीष्मकालीन पैरा ओलंपिक 2028 का आयोजन कहां पर किया जाएगा? तो देखिए मैंने आपको बताया था, फिर एक बार आपको बताना हूं याद करने के लिए, 2024, 2028, 2032, यही तीन थे ना। ये फ्रांस में, ठीक है, और फिर ये अमेरिका में, फिर ये ऑस्ट्रेलिया में। कहां पर बच्चा? ऑस्ट्रेलिया में। जो ग्रीष्म वाले हैं, ये कौन से वाले हैं? ग्रीष्म वाले, ग्रीष्म ओलंपिक खेले हैं, ग्रीष्म वाले हैं ओलंपिक खेले हैं, वो यहां पर इस तरीके से आयोजित किए जाएंगे। उसी तरीके से बिल्कुल पैरा ओलंपिक किए जाएंगे। जैसे पूछा जाए ग्रीष्मकालीन पैरा ओलंपिक खेल 2028 का आयोजन कहां पर होगा, तो बताइए ये अमेरिका में किए जाएंगे। तो 28 यहां पर भी है, 28 यहां पर भी है, ठीक है, इस बात को आप लोग याद रखेंगे। 24 बार पैरा ओलंपिक खेल कहां पर किए जाएंगे? तो फ्रांस में किए जाएंगे। और ग्रीष्म वाले भी कहां पर किए जाएंगे? वो भी आपके फ्रांस में आयोजित किए जाएंगे। अगर इनके 32 की बात पूछा जाए, पूछा जाए कि पैरा ओलंपिक खेल 2032 में कहां पर किए जाएंगे, तो ऑस्ट्रेलिया में किए जाएंगे, जो अगला क्वेश्चन है मित्र, ठीक है, इस बात को भी ध्यान रखेंगे आप लोग। ग्रीष्मकालीन जो 32 वाला आ गया, ग्रीष्मकालीन पैरा ओलंपिक खेल 2032 का आयोजन कहां पर होगा, तो बताइए ऑस्ट्रेलिया में आयोजित किए जाएंगे। कहां पर बच्चा? ऑस्ट्रेलिया में आयोजित किए जाएंगे। बताइए किस मित्र की समझ में नहीं आ रहा है, किस मित्र की समझ में नहीं आ रहा है, जरा मुझे बताइएगा। आगे देखिए, फीफा वर्ल्ड कप 2026 का आयोजन कहां पर किया जाएगा? सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, 2026 में इसका आयोजन किया जाएगा। तो बच्चों आप लोग याद रखना ये कहां कहां पर किया जाएगा। तो फीफा वर्ल्ड कप है 2026 का, ये कहां पर होस्ट किया जाएगा, तो बताइए क्या कनाडा में, मैक्सिको में, अमेरिका में या उपरोक्त इन तीनों में? बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। नौवां क्वेश्चन है, तो बच्चों नौवां का क्वेश्चन का राइट आंसर आपका डी सही है। ये फीफा वर्ल्ड कप है 2026 में आयोजित किया जाएगा, वो कनाडा में भी होगा, अमेरिका में होगा और मैक्सिको में होगा, ठीक है। इसको कैम करके याद कर सकते हैं, कनाडा, अमेरिका और मैक्सिको, ठीक है। कैम करके आप यार लोग यार ट्रिक बना सकते हैं। 2026 वाला जो फीफा वर्ल्ड कप होगा वो आप कैम याद कर लीजिए, कनाडा, अमेरिका और मैक्सिको, ठीक है। इस तरीके से ट्रिक बना के आप लोग याद कर सकते हैं। 26 वाला बता दिया मैंने, कहां पर, कनाडा, मैक्सिको और अमेरिका में इसका आयोजन किया जाए। इससे पहले 2026 जो 22 में हुआ है, क्योंकि ये चार साल, चार वर्ष, चार वर्ष के अंतराल पर किया जाता है, आप अच्छी तरह जानते हैं। पूछा यह गया है 2022 वाला कहां पर हुआ है, तो 2022 वाला बच्चों वर्ल्ड कप हुआ था जो कतर में आयोजित किया गया था। और कतर की राजधानी कौन सी है? दोहा है बच्चों। कहां पर? दोहा है। कतर की राजधानी कौन सी है? दोहा है। वहां पर इसका आयोजन किया गया था, जिसने अर्जेंटीना इसमें विजेता रहा था। कौन रहा था? अर्जेंटीना इसमें क्या रहा था बच्चों? विनर रहा था। अर्जेंटीना क्या रहा था? विनर रहा था। इस बात को ध्यान रखेंगे। अब देखिए फीफा वर्ल्ड कप की आगे आई बात आई गई है तो इसके बारे में जान लेते हैं। तो फीफा की सबसे पहले फुल फॉर्म जान लेते हैं हम लोग, ठीक है बच्चों। तो international federation of association football इसकी फुल फॉर्म होती है। स्थापना 1904 में की गई है। हेडक्वार्टर शत प्रतिशत याद कर लीजिए, ज्यूरिख है, जो कहां पर है? स्विट्जरलैंड में। अध्यक्ष इसके कौन है? जियानी इन्फेंटिनो इसके क्या बच्चों अध्यक्ष है। इस बात को भी ध्यान रखेंगे आप लोग। अगला है FIFA under 17, FIFA under 17 विश्व कप 2024 का किस देश में आयोजित किया जाएगा? इस साल के लिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, इस साल के लिए अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आप लोग याद रख लीजिए इस साल के लिए, क्योंकि 2024 चल रहा है इसलिए ये सेशन, ये क्वेश्चन इस साल के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो फीफा अंडर 17 विश्व कप 2024 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो बताइए, क्या डोमिनियन गणराज्य में किया जाएगा, पेरू में किया जाएगा, जर्मनी में, इटली में? तो ये बच्चों आयोजन किया जाएगा डोमिनियन गणराज्य में किया जाएगा। कहां पर? डोमिनियन गणराज्य में किया जाएगा। ये इसका बिल्कुल राइट आंसर है। इसको आप शत प्रतिशत याद कर लीजिए, 100% इस क्वेश्चन को याद कर लीजिएगा। आगे देखिए, अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, हाँ अगला क्वेश्चन दिया हुआ है दक्षिण अफ्रीका, जिम्बाब्वे और नामीबिया। क्या मित्र? दक्षिण अफ्रीका, जिम्बाब्वे और नामीबिया। आपकी जानकारी जानकारी के लिए बता दूं, जो जहां दक्षिण अफ्रीका है जिसकी राजधानी कौन सी है बच्चों? प्रिटोरिया है। प्रिटोरिया में विश्व का एक ऐसा देश बन गया है जहां पर पानी पूरी तरह, पेयजल पूरी तरह समाप्त कर दिया है। वहां की सरकार ने इसे वहां के लिए बिल्कुल हाथ खड़े कर दिए हैं और पानी देने की सरकार के पास कोई व्यवस्था नहीं हो पा रही। अर्थात तो जो प्रिटोरिया शहर है दक्षिण अफ्रीका की राजधानी, वह पेयजल की समस्या में जूझने वाला विश्व का पहला देश बन गया है। आगे देखिएगा, दक्षिण अफ्रीका, जिम्बाब्वे और नामीबिया, आप अच्छी तरह जानते हैं ये अफ्रीकी देश हैं बच्चों। कौन से? अफ्रीकी देश हैं, अफ्रीकी देश हैं ये सारे।
और पूछा यह गया है कि किस वर्ष आईसीसी मतलब इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल क्रिकेट विश्व कप जो 50 ओवर का होता है वो किया जाएगा। अभी बच्चों 2023 में हुआ है, और 2023 में जो हुआ है वो कहां पर होस्ट हुआ था, तो भारत ने किया था। भारत ने पहली बार होस्ट, मतलब अकेले भारत ने ये पहली बार होस्ट किया, लेकिन भारत इसकी दो बार मेजबानी कर चुका है, इस बात को भी ध्यान रखना। लेकिन जो अब जो 2000, अब ये पूछा गया है कि अब जो कब किया जाएगा, तो बच्चों ये 2027 में होस्ट होगा। कहां पर? 2027 में होस्ट होगा। कहां कहां पर होगा? दक्षिण अफ्रीका में, जिम्बाब्वे में और नामीबिया में होगा। इस बात को महत्वपूर्ण तरीके से आप लोग याद कर लेना। आगे देखिए, पूछा यह गया है कि 2031 में, अभी दो हज़ार सत-, देखो 2023 वाला आप लोग याद रखिए भारत में, किसमें बच्चों? भारत में। फिर 2027 में हो रहा है, कहां पर हो रहा है तो बताइए, दक्षिण अफ्रीका में, नामीबिया में और जिम्बाब्वे में। ये तीन देश बताए थे मैंने आपको, दक्षिण अफ्रीका, नामीबिया, जिम्बाब्वे 2027 में होने वाला है। पूछा गया है 2031 वाला कहां पर होगा, 2031 वाला किस कहां पर होगा ये पूछा है। जो क्रिकेट वर्ल्ड कप है वो 2032 वाला कहां, 31 वाला कहां पर होगा? पाकिस्तान और श्रीलंका में होगा, दक्षिण अफ्रीका और जिम्बाब्वे में होगा, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में होगा, भारत और बांग्लादेश में होगा। बताइए, बारहवां क्वेश्चन है मित्र, बारहवां क्वेश्चन है, अगर जानते हैं तो बताइए, अगर ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहा है तो अब दिखाई देने लगेगा। तो बच्चों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर डी सही है, भारत और बांग्लादेश इसका राइट आंसर है। डी इसका सही है, आपको नहीं दिखाई दे रहा है तो इसे इस तरह नोट कर सकते हैं, भारत और बांग्लादेश में होगा, आप लोग याद रखिए। अगला पूछा गया है तेरहवां आईसीसी महिला क्रिकेट विश्व कप 2025 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? ये मतलब ये है आने वाला, अ, वर्ष में 2025 में ये होस्ट किया जाएगा। पूछा यह गया किस देश में आयोजित किया जाएगा। तो तेरहवां महिला, अ, क्रिकेट विश्व कप है उसके बारे में बताइए। तेरहवां क्वेश्चन है और तेरहवां ही पूछा गया है। तो बच्चों ये जो होगा वो म-, भारत में होस्ट होगा, कहां पर? अपने इंडिया में होगा। कहां पर होगा? इंडिया इसका होस्ट करेगा, आप लोग याद रखिएगा, इंडिया इसे होस्ट करेगा। 2025 में आईसीसी महिला क्रिकेट विश्व कप, क्रिकेट विश्व कप का तेरहवां संस्करण होगा। इसकी मेजबानी कौन करेगा? भारत करेगा। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि भारत 1978, 1997, 2013 के बाद 2025 में चौथी बार जो आईसीसी महिला क्रिकेट विश्व कप है इसकी मेजबानी कर चुका है, ये चौथी बार कर रहा है। अगला पूछा गया है आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का आयोजन कहां पर किया जाएगा? current affair की दृष्टि से महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आप लोग याद रखिए, 100% क्वेश्चन इसको याद रखिए current affair की दृष्टि से। तो आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप, कौन सा? टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप, 2024 कहां पर आयोजित किया जाएगा? अमेरिका में, वेस्ट इंडीज में, या ए और बी दोनों, या ऑस्ट्रेलिया में? बताइए, अमेरिका, वेस्ट इंडीज, ए और बी दोनों, या ऑस्ट्रेलिया में? तो बच्चों ये कहां पर किया जाएगा? ये आपका दोनों में किया जाएगा, अमेरिका और वेस्ट इंडीज में किया जाएगा। आप लोग याद रखिएगा, current affair दृष्टि से आप लोग याद रखिए। अगला दिया हुआ है आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2026 का आयोजन कहां पर किया जाएगा? तो बता दें कि यह भारत और श्रीलंका दोनों में किया जाएगा। सी इसका बिल्कुल राइट आंसर है, सी इसका बिल्कुल राइट आंसर है। चाहो तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो अगला दिया हुआ है आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2028 का आयोजन कहां पर कहां पर किया जाएगा? आपको एक बात तो क्या क्लियर हो गई, तो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है बच्चा, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है, प्रति दो वर्ष बाद होता है, प्रति दो वर्ष बाद होता है। तो 2026 वाला बता दिया मैंने, अब बताएंगे 2028 वाला कहां पर होगा? क्या ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में होगा? हाँ बिल्कुल सही है, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड दोनों में सेलिब्रेट किया जाएगा जो 28 वाला है। बच्चों हर फैक्ट को, हर स्टेटमेंट को बिल्कुल गहराई से समझिए, क्योंकि एक नंबर ही आप, आप सोचे एक नंबर चला जाए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं, एक नंबर से ही लाखों विद्यार्थी आगे पीछे हो जाते हैं। एक लोगों, एक क्वेश्चन के पीछे ही आप सिलेक्शन रुक जाता है। आप किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, एक नंबर को सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस ही दीजिए, क्योंकि एक रुपए से ही एक सौ रुपये बनते हैं और एक हजार रुपये बनते हैं, एक लाख रुपये बनते हैं, एक करोड़ रुपये बनते हैं। इस तरीके से एक रुपये सब कुछ शुरुआत होती है। तो ध्यान दीजिए, हर फैक्ट को आप लोग बारीकी से देखिएगा। आगे चलते हैं, आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2030, देखो मैंने आपको 28 वाला बता दिया, अब 30 वाला बता देते हैं। जो आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2030 का आयोजन कहां पर किया जाएगा? तो बता दें आपको ये यूनाइटेड किंगडम, आयरलैंड दोनों में किया जाएगा। इसका सी बिल्कुल राइट आंसर है, सी इसका क्या है बच्चों, राइट आंसर है बच्चों। आगे देखिए, आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप, इसमें महिला वाली बात आ गई, कौन सी बच्चा, महिला वाली। जो आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? इंग्लैंड में, बांग्लादेश में, श्रीलंका में, भारत में। बताइए, 18वां क्वेश्चन है। तो बच्चों ये जो किया जाएगा वो बांग्लादेश में किया जाएगा। जो आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप है 2024 के लिए, जो आप बच्चों 24 वाला ये शब्द लिखा जाए तो ये इंपॉर्टेंट आप समझ लेना उसे, क्योंकि ये current affair की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। तो आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का आयोजन बच्चों बांग्लादेश करेगा, अपना पड़ोसी मुल्क बांग्लादेश किया करेगा। अच्छा, आपको ये बताना है कि आपसे क्वेश्चन मेरा ये है कि भारत ने, जो अपना इंडिया है, इंडिया ने बांग्लादेश को, बांग्लादेश को पाकिस्तान से, कब आजाद कराया था, इसे कब मुफ्त कराया था, वो डेट बताइए, वो वर्ष बता दीजिए, उसमें कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप दो देखो चौबीस वाला तो वो कर रहा है बांग्लादेश, छब्बीस वाला होस्ट कौन करेगा, छब्बीस वाला होस्ट कौन करेगा आप लोग ये बताइए। उन्नीसवां क्वेश्चन है, तो छब्बीस वाला है बच्चों आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप का दो हज़ार छब्बीस का आयोजन इंग्लैंड में किया जाएगा। कहां पर किया जाएगा? इंग्लैंड में किया जाएगा, आप लोग याद रखिए। कहां पर? इंग्लैंड में इसका आयोजन किया जाएगा। आगे दिया हुआ है आईसीसी महिला अंडर नाइनटीन, कौन सा? Under nineteen T twenty world cup, under nineteen T twenty world cup. यहां पर इन शब्दों को याद रखें, महिला under nineteen T twenty world cup दो हज़ार छब्बीस को कौन होस्ट करेगा, कहां पर आयोजित किया जाएगा? बीसवां क्वेश्चन है बच्चों। तो बच्चों ये जिम्बाब्वे और नामीबिया दोनों में होगा। सी इसका बिल्कुल राइट आंसर है, सी इसका बिल्कुल राइट आंसर है, बिल्कुल आप लोग याद रखेंगे। अब मुक्केबाजी पे बात आ जाती है तो जो विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2025 का आयोजन किस देश में किया जाएगा, पूछा यह गया है। क्या भारत में किया जाएगा, ईरान में किया जाएगा, सऊदी अरब में किया जाएगा, जापान में किया जाएगा? बताइए इक्कीसवें क्वेश्चन का आंसर क्या है। तो देखिए जो विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2025 है इसका आयोजन जापान में किया जाएगा। कहां पर किया जाएगा? जापान में किया जाएगा, आप लोग याद रखिएगा। आगे चलते हैं बगैर देरी किए हुए। आगे क्वेश्चन दिया हुआ है, बता दें आपको अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, क्योंकि हो सकता है यहां से पूछ लिया जाए। जो अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ है बच्चों, इसका गठन उन्नीस सौ छियालीस में किया गया था। हेडक्वार्टर हंड्रेड परसेंट याद रखें, लाजोन है। लाजोन कहाँ का शहर है? स्विट्जरलैंड का। स्विट्जरलैंड की राजधानी कौन सी है तो बता दीजिए चिल्ला करके, वर्न है। क्या है? वर्न। यूरोप यूरोप का देश है, इसकी राजधानी कौन सी है? बर्न है, आप लोग याद रखिए। इसके अध्यक्ष उमर नजरोविक कैम्ब्रेल हैं, इस बात को भी ध्यान रखेंगे आप लोग। आगे चलते हैं, पुरुष का एफ आई एच, पुरुषों का एफ आई एच हॉकी विश्व कप दो हज़ार छब्बीस का आयोजन कहां पर किया जाएगा? तो बच्चों इसका जो आयोजन है बेल्जियम और न्यूजीलैंड दोनों में किया जाएगा। न्यूजीलैंड और बेल्जियम दोनों में किया जाएगा, इस बात को ध्यान रखेंगे। जो पुरुष एफ आई एच हॉकी विश्व कप दो हज़ार छब्बीस का आयोजन बेल्जियम और नीदरलैंड दोनों में किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि जो दो हज़ार तेईस में हुआ था, कौन सा दो हज़ार तेईस में एफ आई एच पुरुष वर्ग की हॉकी विश्व कप था, उसका आयोजन भारत में, भारत के उड़ीसा शहर में आयोजित किया गया था। इस बात पॉइंट को आप लोग याद रखेंगे, इस बात को भी आप लोग याद रखेंगे। जो अंतर्राष्ट्रीय महासंघ है इसकी स्थापना कब हुई थी? तो आप लोग याद रखिए उन्नीस सौ चौबीस में हुई थी। कब हुई थी? उन्नीस सौ चौबीस में इसकी स्थापना होगी, बिल्कुल नहीं भूलेंगे। जो अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ है इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौबीस में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर भी लाजोन में है, आप लोग इस बात को ध्यान रखेंगे। लाजोन कहाँ पड़ता है? स्विट्जरलैंड पड़ता है। अध्यक्ष तैयब इकराम है बच्चों।
आगे देखिए, महिला एफ I H hockey विश्व कप 2026 का आयोजन कहां पर किया जाएगा? तो ये बच्चों कहां पर किया जाएगा? बेल्जियम और नीदरलैंड में किया जाएगा, दोनों देशों में किया जाएगा। इस चीज का बिल्कुल राइट आंसर। अब आप मिलान कर सकते हैं, पुरुष और पुरुष और महिला वाला दोनों का मिलान कर सकते हैं, पुरुषों कहां पर होगा और महिला कहां पर होगा 2026 में, इस बात को भी ध्यान रखेंगे। आगे देखिए, अब तीरंदाजी, तीरंदाजी बात आ जाती है कि विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप 2025 का आयोजन कहां पर किया जाएगा? क्या जर्मनी, मैक्सिको, अमेरिका और दक्षिण अफ्रीका? बताइए 24 में का राइट आंसर क्या है? तो ये बच्चों ये किया जाएगा दक्षिण कोरिया में किया जाएगा। कहां पर? दक्षिणी कोरिया में इसको होस्ट किया जाएगा। आप लोग याद रखिए, फैक्ट बन सकता है। विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप 2025 को कहां पर किया जाएगा? दक्षिण अफ्रीका में इसको सेलिब्रेट किया जाएगा, होस्ट किया जाएगा। तो विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप जो विश्व तीरंदाजी महासंघ द्वारा आयोजित तीरंदाजी प्रतियोगिता में एक श्रृंखला है। इसकी अच्छा ये कब से शुरू किया गया था तो बताइए, ये 1931 शुरू हुआ था। कब से? 1931 शुरू किया था। 2023 में इसको जर्मनी ने होस्ट किया था। किसने बच्चा? जर्मनी ने इसको होस्ट किया था। इस बात को भी ध्यान रखिए। खत्म होने वाला है बस केवल। साउथ एशियन गेम्स 2024 का आयोजन कहां पर किया जाएगा? जो साउथ एशियन गेम्स है बच्चा 2024 में, 24 में है तो बच्चों इंपॉर्टेंट है। ये क्या है? इंपॉर्टेंट है, आप लोग याद रखिए। 25वां क्वेश्चन है। तो बच्चों ये कहां पर किए जाएंगे? तो साउथ एशियन गेम्स 2024 में इस बार जो मेजबानी करेगा अपना लल्ला पाकिस्तान करेगा। कौन करेगा? अपना लल्ला पाकिस्तान करेगा। इस बात को ध्यान रखिएगा, इस बात को बिल्कुल ध्यान रखिए। इसका आयोजन कौन करेगा? पाकिस्तान करेगा। बता दें आपको तो साउथ एशियन गेम्स हैं, इसका जो आयोजन है वो पाकिस्तान होस्ट करने के लिए जा रहा है। इसकी शुरुआत कब से हुई थी? तो उन्नीस सौ चौरासी से इसकी शुरुआत हुई थी। सबसे पहले यह पूछा गया है कि पहले साउथ एशियन गेम्स का आयोजन उन्नीस सौ चौरासी में किया गया था। इस फैक्ट को आप अलग से याद कर सकते हैं। 2019 में साउथ एशियन गेम्स कहां पर आयोजित किए गए थे? तो नेपाल में किए गए थे। इस बात को भी ध्यान रखेंगे बच्चों। पैंतालीसवां एफ I D शतरंज ओलंपियाड दो हज़ार चौबीस का आयोजन कहां पर किया जाएगा? तो क्या हंगरी में किया जाएगा, तुर्की में किया जाएगा, जर्मनी में किया जाएगा या ऑस्ट्रेलिया में किया जाएगा? छब्बीसवां क्वेश्चन है। तो बच्चों ये हंगरी में आयोजित किया जाएगा। कहां पर? हंगरी में। फिर सुन लीजिए पैंतालीसवां, इस सीरीज को याद रखना, पैंतालीसवां शतरंज ओलंपियाड 2024 का आयोजन कहां पर किया जाएगा? हंगरी। अच्छा मित्र, हंगरी की राजधानी कौन सी है आप ये बताएं। जो हंगरी देश है इसकी राजधानी कौन सी है आप ये बताएं। हंगरी की राजधानी आप लोग याद रखिए तो बुडापेस्ट है। क्या है? बुडापेस्ट इसकी राजधानी है। क्या है? बुडापेस्ट इसकी राजधानी है। इस बात को आप अलग से याद कर सकते हैं। तो एफ I D E द्वारा आयोजित पैंतालीसवां शतरंज से होगा, हंगरी की हंगरी की राजधानी बुडापेस्ट में होगा। जो चवालीसवां है बच्चों वो चेन्नई में आयोजित किया गया था। कौन सा? चवालीसवां चेन्नई में आयोजित किया गया था।
तमिलनाडु में, भारत में, और पैंतालीसवां हंगरी में आयोजित किया जा रहा है। अगला है युवा, युवा ओलंपिक खेल 2026 का आयोजन कहां पर किया जाएगा? तो युवा ओलंपिक खेल 2026 का बच्चों आयोजन है। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? तो ये सेनेगल में किया जाएगा। कहां पर बच्चों? सेनेगल में किया जाएगा। सेनेगल। आपको बताना है विश्व के किस महासागर में यह देश स्थित है। विश्व का ऐसा कौन सा महासागर है जहां पर यह देश स्थित है? सेनेगल बच्चों। आगे देखिए, अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2026 का आयोजन कहां पर किया जाएगा? तो अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप है 2026 में बच्चों, ये कहां पर होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग याद रखिए। तो साउथ अफ्रीका, नामीबिया, जिम्बाब्वे। तो बताइए इसका आयोजन बच्चों नामीबिया और जिम्बाब्वे में किया जाएगा, इस बात का ध्यान रखना। डी इसका बिल्कुल राइट आंसर है। ये मेरा छोटा सा दस पंद्रह से बीस मिनट का सेशन था, और यदि आपको ये सेशन अच्छा लगा हो तो आपसे गुजारिश यही कहूंगा कि इस सेशन को कम से कम पांच दोस्तों के साथ शेयर करिए। यह सेशन आपके लिए current affair के साथ साथ ये ऐतिहासिक सेशन है। आप जितने भी भविष्य में एग्जाम देंगे तो हो सकता है यहाँ से एक क्वेश्चन बन जाए आपके लिए, और एक क्वेश्चन की बहुत बड़ी इंपॉर्टेंस होती है, आप इस बात को बिल्कुल ध्यान रखिए। नए सेशन से फिर, फिर आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।